जय हिंद दोस्तों, आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि indus Valley civilization, सिंधु घाटी सभ्यता, जो कि प्राचीन भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिससे कि प्रश्न बनते ही हैं, चाहे वह कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स कोई भी क्यों ना हो, चाहे वह KVS का हो, NVS का हो या DSSSB का हो, EMRS Eklavya model residential school जिसकी अभी रिक्रूटमेंट आई भी है, और CTET हो या झारखंड PGT हो या Himachal Pradesh public service commission का हो या हरियाणा PGT हो, या किसी भी इवन UPSC में भी इससे प्रश्न बनते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपके लिए उपयोगी भी हो और आप लोग सभी जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सभी एक ही वीडियो में आप ऑब्टेन कर पाएँ। इसी उद्देश्य से इस वीडियो को बनाने की कोशिश की है और यह वीडियो अपने आप में सफिशिएंट है, क्योंकि इससे जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न अगर पूछा जाएगा तो इन वीडियो में सारी बातें कवर हो रही हैं। इसको आप एक बार पॉज करके ज़रूरत के हिसाब से देख लेंगे, टाइमलाइन भी उसमें सुनिश्चित रहेगा, उसके हिसाब से आप उसको देख पाएंगे। अब इसके लिए करना क्या है, आपको इसके लिए एक नोट तैयार करनी है, जो वीडियो को बार-बार पढ़ते हुए, रोकते हुए और फिर इसको नोट करते चलेंगे, ताकि आपके पूरे कंटेंट एक ही वीडियो में कवर हो पाएँ, आपको इधर-उधर भटकने की आवश्यकता नहीं होगी। चलते हैं, पहले इसके भूमिका को समझते हैं, आखिरकार इसकी बेसिक फैक्ट क्या है इसको सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। सबसे वर्षों पुरानी सिंधु घाटी सभ्यता बीसवीं सदी के द्वितीय दशक यानी दूसरे दशक तक, दशक का मतलब दस साल का पीरियड होता है, एक गुमनाम सभ्यता थी। यानी बीसवीं शताब्दी के दू, दूसरे दशक तक यह एक गुमनाम सभ्यता, यानी इसके बारे में कोई जानकारी लोगों को नहीं था, अर्थात लोग इस सभ्यता के बारे में अपरिचित थे। विद्वानों का यह मानना था कि सिकंदर के आक्रमण, सिकंदर जिनका आक्रमण 326 ईस्वी पूर्व में हुआ था, के पूर्व भारत में कोई सभ्यता ही थी ही नहीं, यानी भारत में इस तरह की कोई सभ्यता विकसित नहीं थी, यानी इसके बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं थी जो लोग तत्कालीन विद्वान लोग थे। बीसवीं सदी के तीसरे दशक में दो पुरातत्व शास्त्री, पुरातत्व शास्त्री का मतलब वो होता है कि वे विद्वान जो ज़मीन के अंदर की चीज़ों को उत्खनन करके उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, उनको पुरातत्व शास्त्री के नाम से, आर्कियोलॉजिस्ट के नाम से जानते हैं। उसमें दो नाम उभर कर सामने आया, दयाराम साहनी और राखलदास बनर्जी। दयाराम साहनी ने हड़प्पा और जबकि राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो नामक दो प्राचीन स्थलों से पुरातत्व वस्तुएं प्राप्त करके, पुरा वस्तुएं का मतलब यह हुआ जो चीज़ें ज़मीन के अंदर प्राप्त हुई और पुरानी थी उनको पुरा वस्तु के रूप में समझा गया और इसकी खोज की, पता लगाया, यह सिद्ध कर दिया कि सिकंदर के आक्रमण के पूर्व भी एक सभ्यता विकसित थी जो अपने समकालीन सभ्यताओं में सबसे अधिक डेवलप थी, यानी विकसित थी। तो कुल मिला के आप समझिए कि राखलदास बनर्जी और दयाराम सहनी, ये दो पुरातत्व शास्त्रियों ने सिकंदर के आक्रमण के पूर्व कोई सभ्यता विकसित नहीं थी, इस मिथ्य को उन्होंने सत्य साबित कर दिया कि इससे पहले भी दो अन्य सभ्यताएं विकसित थी जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में प्रचलित थी।
अब इसके समय के साथ sir John Marshall, Madhav Swarup Vats, K N Dikshit, Ernest Mackay और Aurel Stein, Amalananda Ghosh, J P Joshi आदि जैसे विद्वानों ने, यानी इतने नाम हमने लिए जिसमें सबसे महत्वपूर्ण नाम एक याद रखिएगा सर जॉन मार्शल। और अन्य नाम को भी याद रखना है, क्योंकि कभी-कभी प्रश्न बनते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ा हुआ और अन्य नाम इसमें से कौन नहीं है, तो आप नाम सुने रहेंगे तो उसको जस्ट आइडेंटिफाई करने में सुविधा होगी। तो याद रखना है सर जॉन मार्शल एक महत्वपूर्ण नाम, और बाकी लोगों का नाम एक नज़र ज़रूर देख लीजिएगा। उत्खनन से प्राप्त हुआ, एक्चुअली उनके द्वारा जो भी महत्वपूर्ण सामग्री प्राप्त की उत्खनन से प्राप्त अवशेषों के आधार पर इस पूरे सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता और इसके मुख्य स्थल चूँकि हड़प्पा थे, इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता रखा। तो एक महत्वपूर्ण प्रश्न बना कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं, क्योंकि हड़प्पा एक महत्वपूर्ण स्थल खुदाई में प्राप्त हुई, जिसके कारण से इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता भी पड़ा। तो इस तरह से अभी तक दो महत्वपूर्ण बात कि दो पुरातत्व शास्त्री दयाराम साहनी और राखलदास बनर्जी, इन दोनों ने यह सिद्ध कर दिया कि सिकंदर के आक्रमण से पूर्व भी यहाँ पर एक विकसित सभ्यता थी जिसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता था। और उनमें सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में जो भी उत्खनन हुआ उसमें महत्वपूर्ण सामग्रियाँ प्राप्त हुई। उसके आधार पर यह सिद्ध हुआ कि हड़प्पा एक विकसित है और प्रथम जगह खोज की गई जिसके आधार पर ही इसका नाम हड़प्पा सभ्यता भी पड़ा। यानी सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा भी कहते हैं, हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। अब इसके नामकरण को समझते हैं। आखिरकार इनका नामकरण कैसे हुआ? सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र बहुत ही व्यापक था। आरंभ में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से इस सभ्यता के प्रमाण मिले हैं और विद्वानों ने इसे सिंधु घाटी सभ्यता का भी नाम दिया, क्योंकि ये क्षेत्र जो थे सिंधु और उसकी सहायक नदियाँ यानी इंडस और उनके ट्रिब्यूटरीज के क्षेत्र में आते हैं। पर बाद में रोपर, लोथल, कालीबंगा, बनावली, रंगपुर आदि क्षेत्रों में भी इस सभ्यता के अवशेष मिले जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र से बाहर हैं थे। अभी हाल ही में एक असिस्टेंट कमांडेंट का पेपर हुआ था, उसमें भी इस तरह के प्रश्न देखने को मिला जो यूपीएससी कंडक्ट करती है। अतः इतिहासकार इस सभ्यता का प्रमुख केंद्र हड़प्पा होने के कारण इस सभ्यता को हड़प्पा की सभ्यता का नाम देना उचित मानते हैं। तो आपको इसका जवाब मिल भी गया होगा, क्योंकि इसमें एक महत्वपूर्ण केंद्र हड़प्पा था, इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ा, जबकि यह सिंधु और उसके सहायक नदी के किनारे अवस्थित जगह था और इसलिए इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता भी था। तो इस तरह से इसको ध्यान में रखना है कि इसका नामकरण हड़प्पा सभ्यता क्यों हुआ।
अगला है सिंधु घाटी सभ्यता का भौगोलिक विस्तार। अब हम समझेंगे इसकी भौगोलिक स्थिति क्या थी। ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है, जिसको हम सैंधव सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, इसके उत्तर में क्या था, पूरब में क्या था, पश्चिम में क्या था, दक्षिण में क्या था, इसको भी समझना ज़रूरी है। इसका जो विस्तार है, उत्तर में जम्मू कश्मीर मांडा एक जगह है, वहाँ तक फैला हुआ है। और दक्षिण की अगर बात करें तो दाइमाबाद जो कि महाराष्ट्र में है। अगर पूरब की बात करें तो आलमगीरपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है। और पश्चिम में यह सुत कांगेडोर जो कि बलूचिस्तान में अवस्थित है। इस तरह से इसका जो विस्तार है जम्मू कश्मीर से महाराष्ट्र तक और उत्तर प्रदेश से बलूचिस्तान जो कि वर्तमान में पाकिस्तान से और परे यह स्थित है, यानी इस तरह से इसका विस्तार यहाँ तक फैला हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। कांस्य युगीन सभ्यता जिसका उद्भव ताम्रपाषाण काल में, यानी जिसमें तांबे के औजार हुआ करते हुआ करते थे, भारत के पश्चिमी क्षेत्र में हुआ था और इसका विस्तार भारत के अलावा पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के कुछ क्षेत्र में भी था। सैंधव सभ्यता का जो भौगोलिक विस्तार है, अभी आपने देखा, उत्तर में मांडा जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी के मुहाने तक और पश्चिम में सुत कांगेडोर से लेकर पूरब में आलमगीरपुर जो कि वर्तमान में मेरठ तक था। अब उत्तर से दक्षिण की अगर बात करें तो इसकी लंबाई लगभग 1100 किलोमीटर है और पूरब से पश्चिम की बात करें तो 1600 किलोमीटर है। अभी तक जो उत्खनन तथा अनुसंधान के द्वारा यानी रिसर्च किए गए उनके द्वारा करीब 2800 स्थल ज्ञात हुए हैं जो इस सभ्यता से जुड़े हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता अपने आप में एक विकसित सभ्यता थी और इसका जो आकार था वह त्रिभुजाकार, जिसका क्षेत्रफल लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। यह चीज़ महत्वपूर्ण बनता है प्रश्न यहाँ पे कि यह इसका आकार कैसा था, तो त्रिभुजाकार यानी ट्रायंगुलर था और इसका क्षेत्रफल लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। बारह लाख निन्यानवे हज़ार ऐसा है, तो इसलिए तेरह लाख लगभग आप याद रखें। सर्वप्रथम चार्ल्स मैसन, एक नाम याद रखिएगा, महत्वपूर्ण नाम, चार्ल्स मैसन ने 1826 ईस्वी में सैंधव सभ्यता का पता लगाया था। यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पहली जानकारी अगर किसी के द्वारा प्राप्त हुई तो वह था चार्ल्स मैसन, जिसका सर्वप्रथम वर्णन उनके द्वारा 1842 में यानी 1842 ईस्वी में प्रकाशित पुस्तक में मिलता है। उसके बाद वर्ष 1921 ईस्वी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग यानी इंडियन आर्कियोलॉजिकल जो सर्वे का डिपार्टमेंट है के तत्कालीन अध्यक्ष सर जॉन मार्शल, याद रखिए वे कौन थे, सर जॉन मार्शल जो पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के अध्यक्ष थे, के नेतृत्व में पुरातत्वविद दयाराम सहनी ने उत्खनन कर इसके प्रमुख नगर हड़प्पा का पता लगाया। यानी हड़प्पा का पता दयाराम सहनी के द्वारा 1921 ईस्वी में पता लगाया गया था, जो सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में एक पुरातत्वविद थे। सर्वप्रथम हड़प्पा स्थल की खोज के कारण ही इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रखा गया। तो ये महत्वपूर्ण पैराग्राफ बनता है और इसके बारे में जानकारी आप ध्यान में रखेंगे और नोट भी करते जाएंगे। सर जॉन मार्शल के दिशा निर्देश के ही में ही राखल दास बनर्जी द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के दूसरे स्थल मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में उसके ठीक एक वर्ष बाद की गई, लेकिन दोनों का नेतृत्वकर्ता सर जॉन मार्शल ही थे। रेडियो कार्बन 14 यानी सी फोर्टीन बोलते हैं, यह पुरातत्वविद इसका प्रयोग करते हैं। जैसे नवीन शैली <clears throat> नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण, यानी उनका जो टाइम पीरियड था वह क्या था, 2500 ईस्वी पूर्व से लेकर के 1750 ईस्वी पूर्व तक माना गया। एक महत्वपूर्ण टाइमलाइन है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। यह सभ्यता लगभग 400 से 500 वर्षों तक विद्यमान रही थी तथा 2200 ईस्वी पूर्व में ईस्वी पूर्व से लेकर के 2000 ईस्वी पूर्व के मध्य तक अपनी मैच्योर्ड अवस्था में थी। मैच्योर्ड अवस्था यानी जब अपनी ऊंचाई पे होता है लोग। नवीन शोध के अनुसार, जो नए नए रिसर्च हुए उसके अनुसार यह सभ्यता लगभग 8000 साल पुरानी है। सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माताओं के निर्धारण का महत्वपूर्ण स्रोत उत्खनन से प्राप्त मानव कंकाल है। सबसे अधिक कंकाल मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए। यह महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा कि अगर उत्खनन कार्य में सबसे अधिक मानव कंकाल प्राप्त हुआ है तो वह जगह मोहनजोदड़ो था। इसके परीक्षण से यह निर्धारित हुआ कि सिंधु सभ्यता के चार प्रजातियां जो वहाँ निवास करती थी वे थी भूमध्यसागरीय क्षेत्र से, प्रो ऑस्ट्रेलियाइड से, अल्पाइन क्षेत्र से और मंगोलियाइड से। यानी इन चार जगह से अलग अलग प्रजातियां वहाँ पर निवास किया करती थी, ऐसी जानकारी उत्खनन से प्राप्त हुई। सबसे ज़्यादा लोग जो थे वह भूमध्यसागरीय क्षेत्र के लोग थे। यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो कुछ जानकारी प्राप्त हुई वह कहाँ के लोग अधिकतम मात्रा में, अधिकतम संख्या में उपलब्ध थे, तो वह थे भूमध्यसागरीय प्रजाति के लोग। तो ये थी जानकारी भौगोलिक विस्तार से संबंधित। अब हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की टाउन प्लानिंग, नगर योजना के बारे में। सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। यह सीधा एक प्रश्न बनता है कि सिंधु घाटी सभ्यता एक कैसी सभ्यता थी, तो यह एक नगरीय सभ्यता थी। क्योंकि आजकल प्रश्न पूछने का पैटर्न बदल गया है, जब तक आपको डिटेल इसकी जानकारी नहीं होगी आप उस क्वेश्चन को बखूबी फिल्टर नहीं कर पाएंगे कि कौन सा कथन सही लिखा हुआ है, कौन सा कथन गलत। इस तरह के प्रश्नों का सॉल्यूशन ढूंढने के लिए इन तरह के फैक्ट को ज़रूर एक बार दो बार रिपीटेडली पढ़ना चाहिए और उसको नोट बनाना भी चाहिए।
चलिए, सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी जिसका ज्ञान इसके पुरातात्विक अवशेषों और अनुसंधानों से होता है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी यह पर्यावरण के अनुकूल इसका अद्भुत नगर नियोजन था और जल निकास प्रणाली। एक महत्वपूर्ण फैक्ट याद रखिए कि यह इन्वायरमेंट के अनुसार एक टाउन प्लान मैनर में था और यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम, जल निकास की जो प्रणाली थी वह बहुत ही विकसित थी। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, यानी समकोण का मतलब जिगजैग लाइन नहीं था, वह सड़कें एक दूसरे को सीधा स्ट्रेट राइट एंगल पर काटा करती थी। लगभग सभी नगर दो भागों में विभक्त थे। जो नगर थे वे दो भागों में बटे हुए थे। प्रथम भाग में ऊंचे दुर्ग निर्मित थे और इसमें शासक वर्ग निवास करते थे, यानी वहाँ की जो व्यवस्था थी वह उच्च वर्ग के लोग या शासक वर्ग के लोग ऊंचाई वाले जगहों पर रहा करते थे, जबकि दूसरा भाग या नगर का जो क्षेत्र था वह आवासीय क्षेत्र के साक्ष्य मिले हैं, जो अपेक्षाकृत बड़ा तो था, लेकिन आम तौर पर यह सामान्य नागरिक, व्यापारी, शिल्पकार, कारीगर और श्रमिक रहा करते थे। यानी उच्च श्रेणी के लोग के अलावा जो बाकी बचे हुए लोग थे वे दूसरे भाग में निवास किया करते थे। उनकी ऊंचाई जो है, जो उसके तुलना में ऊंचे दुर्ग जो थे उसके तुलना में नीचा थी, निम्न था। सड़कों के किनारे की नालियाँ ऊपर से ढकी होती थी। घरों की गंदगी को, जो गंदे पानी को इन्हीं नालियों के द्वारा होता हुआ नगर की मुख्य नाली में गिर, गिराया जाता था। तो आप ध्यान रखिए, आज जो हमारे यहाँ ड्रेनेज सिस्टम डेवलप हुआ है, ऐसी व्यवस्था वहाँ पर उस समय थी, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह व्यवस्था कितनी विकसित रही होगी। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो तथा कालीबंगा की नगर योजना लगभग एक समान थी। याद रखिए, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और कालीबंगा तीनों जगह की जो नगर योजना थी, टाउन प्लानिंग थी, लगभग एक समान, यानी जो शासक वर्ग थे वह ऊंचे जगह पर रहा करते थे और शासक वर्ग के अलावा जो लोग थे वह नीचे जगह पर रहा करते थे। तो शासक वर्ग की संख्या कम होती है, इसलिए उसके आवास भी कम ही जगह में थे और लेकिन ऊंचे थे, और बाकी लोग अधिक क्षेत्र कवर करते थे और लेकिन उनका स्थान निम्न था। कालीबंगा और रंगपुर को छोड़कर सभी में पक्की हुई ईंटों का प्रयोग हुआ है। यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनाएगा कि कालीबंगा और रंगपुर इन जगह पर पक्की हुई ईंटों का, आई मीन कच्ची ईंट पक्की ईंट, तो जो पक्की हुई ईंट थे उनका प्रयोग किया जाता था। बाकी सभी जगह यानी कालीबंगा और रंगपुर को छोड़कर सभी में पक्की हुई ईंटों का प्रयोग, यानी कालीबंगा और रंगपुर में कच्ची ईंटों का प्रयोग होता था, जबकि बाकी जगह पक्की हुई ईंटों का प्रयोग हुआ करता था।
आमतौर पर प्रत्येक घर में एक आंगन हुआ करता था, एक रसोई घर तथा एक स्नान घर होता था। अधिकांश घरों में कुओं के अवशेष भी मिले हैं, यानी घर में कुआं, स्नान करने के लिए व्यवस्था, रसोई की व्यवस्था और आंगन हर घर में हुआ करता था। बड़े बड़े भवन हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की विशेषता बतलाते थे। हड़प्पा कालीन नगरों के चारों ओर प्राचीर बनाकर उसकी किलेबंदी की गई, जिसका उद्देश्य था कि नगर को चोर, लुटेरों एवं पशु दस्युओं से बचाना था। यानी नगर में कोई चोर या लुटेरा या पशु का झुंड उस पर हमला न कर दे, उसे बचने के लिए उसकी किलेबंदी भी की गई थी। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने दूरदर्शी सोच वाले लोग थे। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार सिंधु सभ्यता यानी सैंधव सभ्यता का एक अद्भुत निर्माण है, जबकि अन्नागार सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। तो प्रश्न पूछेगा कि अद्भुत निर्माण क्या है, तो विशाल स्नानागार, जबकि सबसे बड़ी इमारत क्या है, तो अन्न का भंडार का घर, अन्नागार बोलते हैं, जहाँ पर अन्न को सुरक्षित रखा जाता था। घरों के दरवाजे एवं खिड़कियाँ मुख्य सड़क पर न खुलकर गलियों में खुलती थी, यानी मेन रोड की तरफ दरवाजे या खिड़कियाँ नहीं खुलती थी। लेकिन लोथल एकमात्र उसका अपवाद जगह है जहाँ पर इसके दरवाजे और खिड़कियाँ मुख्य सड़क की ओर खुला करती थी। यह प्रश्न इस तरह के बनते हैं जो सभी से हट के हों। यद्यपि मकान बनाने में भी कई प्रकार की ईंटों का प्रयोग होता था। जो ईंट जो थे वह निश्चित रूप से क्यूबाइडल शेप के होते हैं, तो यानी उसकी जो लंबाई घनाभ के आकार की, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात जो था चार अनुपात दो अनुपात एक के रूप में था। इस तरह की ईंटें वहाँ पर प्रचलित थी, four is to two is to one. तो ये थी जानकारी वहाँ के टाउन प्लानिंग की। अगली बारी है सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट याद रखने की, जिससे प्रश्न बनते ही बनते हैं। यूँ तो बहुत सारे, अभी आपने देखा कि अट्ठाईस सौ क्षेत्र विकसित प्राप्त हुए हैं जानकारी में, अभी भी रिसर्च जारी है। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के जो कुछ प्रमुख स्थल हैं जिनका ऐतिहासिक महत्व है, उसमें पहला नाम आता है हड़प्पा, और हड़प्पा से जुड़ी हुई कुछ बातें एक बार विस्तार से समझते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों की खोज 1921 ईस्वी में सर्वप्रथम की गई थी। हड़प्पा वर्तमान में रावी नदी के तट पर, बाईं तट पर, जो कि पंजाब के पंजाब जो कि वर्तमान में पाकिस्तान का जो पंजाब है, मोंटगोमरी ज़िले में स्थित है। एक बार फिर से सुनिए, हड़प्पा की खोज 1921 ईस्वी में की गई थी दयाराम साहनी के द्वारा, और यह रावी नदी के बाईं तट पर अवस्थित है, जो कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी ज़िले में स्थित है।
स्टुअर्ट पिगट ने इसे अर्ध औद्योगिक नहर, सेमी इंडस्ट्रियल टाउन के रूप में कहा है। यहाँ के निवासियों का एक बड़ा भाग तकनीकी उत्पाद और धर्म के कार्यों में संलग्न था। उन्होंने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। याद रखिएगा, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को उन्हें बोला कि एक विशाल साम्राज्य की यह जुड़वा राजधानी। नगर की रक्षा के लिए पश्चिम की ओर एक दुर्ग का निर्माण किया गया और यह दुर्ग उत्तर से दक्षिण की ओर लगभग 415 मीटर लंबा और पूरब से पश्चिम की ओर एक सौ पंचानवे मीटर चौड़ा है। जिस टीले पर यह दुर्ग बना है उसे व्हीलर ने माउंट ए बी के नाम से नाम दिया है, यानी व्हीलर ने उसे माउंट ए और बी की संज्ञा दी है। तो इस तरह से इतनी जानकारी हड़प्पा से जुड़ी हुई आप ध्यान में रखें। दूसरी बारी आती है मोहनजोदड़ो की। मोहनजोदड़ो एक सिंधी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। यह सिंध यानी पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पर प्रश्न पूछा गया कि किस नदी, मोहनजोदड़ो किस नदी तट पर स्थित है, तो सिंधु नदी पर, जबकि हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है। इस तरह से आप अंतर स्पष्ट करते हुए याद रखेंगे तो याद रहेगा। सिंधु हड़प्पा जो है मोंटगोमरी जिले में स्थित है, जबकि मोहनजोदड़ो लरकाना जिले में स्थित है। सर्वप्रथम इसकी खोज यानी मोहनजोदड़ो की खोज राखालदास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में की थी। मोहनजोदड़ो की शासन व्यवस्था राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक थी। एक महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी बनेगा कि मोहनजोदड़ो की शासन व्यवस्था कैसी थी, तो वह लोकतांत्रिक थी, जनतंत्रात्मक थी, यानी डेमोक्रेटिक फॉर्म था। बृहद स्नानागार मोहनजोदड़ो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल है। एक विशाल स्नानागार की व्यवस्था की गई थी जो कि एक सार्वजनिक स्थल के रूप में था। इसके केंद्रीय खुले प्रांगण के बीच में जलकुंड या जलाशय बना हुआ है। तांबे और टीन को मिलाकर हड़प्पावासी कांसे का निर्माण किया करते थे। तांबा और टीन से मिलकर के कांसा ब्रॉन्ज बनता है जो कि एलवाय के रूप में है और बहुत मजबूत हुआ करता था। तो कभी-कभी प्रश्न इससे बनता है कि कांसे में किस किस धातु का मिश्रण है, तो वह तांबा और टीन, याद रखिएगा। मोहनजोदड़ो से कांसे की एक नर्तकी की मूर्ति पाई गई है जो द्रव्य मोम विधि लॉस्ट वैक्स मेथड से बनी हुई है। यानी एक कांसे की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। प्रश्न पूछा जाता है कि कहाँ से कांसे की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है, तो मोहनजोदड़ो से। वह किस विधि से बनाई गई थी, तो लॉस्ट वैक्स मेथड से बनाई गई थी।
चन्हूदड़ो की अगर बात करें तो चन्हूदड़ो सैंधव नगर मोहनजोदड़ो से लगभग 130 किलोमीटर दक्षिण पूर्व सिंध प्रांत में स्थित है। इसकी खोज सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में मजुमदार साहब एन गोपाल मजुमदार के द्वारा की गई और 1935 ईस्वी में अर्नेस्ट मैके द्वारा यहाँ पर उत्खनन करवाया गया। देखिए, उत्खनन करवाने वाले दूसरे थे, खोज करने वाले दूसरे थे, तो इस तरह से इन प्रश्नों को अंतर स्पष्ट करते हुए याद रखेंगे। चन्हूदड़ो एकमात्र ऐसा पूरा स्थल था जहाँ से वक्राकार ईंटें मिली हैं। ईंट का भी आपने देखा dimension four is to two is to one था, लेकिन यहाँ पर इस तरह की ईंटें नहीं थी, वहाँ पर वक्राकार ईंटें मिली हैं। चन्हूदड़ो में किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है, यानी वहाँ पर कोई दुर्ग नहीं था। तो पूछा जाएगा कि, कि कहाँ पर किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है सिंधु घाटी सभ्यता में, तो वह चन्हूदड़ो ही था। चन्हूदड़ो से पूर्वोत्तर हड़प्पाकालीन हड़प्पाकालीन संस्कृति जो कि झूकर झांगर के अवशेष मिले हैं, तो याद रखिएगा चन्हूदड़ो से इस तरह की अवशेषें प्राप्त हुई हैं। ऐसा मालूम होता है कि यह एक औद्योगिक नगर था, जबकि आपने पीछे देखा कि मोहनजोदड़ो को अर्ध औद्योगिक नगर के रूप में समझा गया। तो इस तरह से ध्यान रखना है कि इस तरह की चीज़ें हमें, सॉरी, हड़प्पा को अर्ध औद्योगिक नगर कहा गया और इसको चन्हूदड़ो को औद्योगिक नगर, औद्योगिक केंद्र के रूप में समझा गया। कारण यहाँ पर मणिकारी, मुहर बनाने, भार माप के बटखरे बनाने का काम हुआ करता था। अर्नेस्ट मैके ने यहाँ से मनका बनाने का कारखाना तथा भट्टी की खोज की थी। तो याद रखना है, इस तरह की महत्वपूर्ण फैक्ट आपके कॉपी में नोट होने चाहिए। लोथल एक महत्वपूर्ण नाम, लोथल ये सब पूरा स्थल हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता के बहुत ऐतिहासिक महत्व के हैं, जिनसे प्रश्न बनते ही बनते हैं, उन्हीं को कवर करें। इसके अलावा कुछ और विशेष नहीं ध्यान रखना है। यह गुजरात के अहमदाबाद जिले के सरगवाला ग्राम के समीप स्थित है, जो कि भोगवा नदी के तट पर अवस्थित है। यह बहुत बार प्रश्न पूछा गया यूपीएससी में कि लोथल किस नदी के किनारे अवस्थित है, भोगवा नदी के किनारे, और यह किस राज्य में है, तो गुजरात में और अहमदाबाद जिले में है। इसकी खोज सर्वप्रथम डॉक्टर एस आर राव ने 1955 ईस्वी में की थी। यह स्थल एक प्रमुख बंदरगाह था जो पश्चिमी एशिया से व्यापार का प्रमुख स्थल था। यानी पहले जो व्यापार होते थे अधिकतम समुद्री रास्ते से ही हुआ करते थे, तो उसका एक प्रमुख बंदरगाह था लोथल। लोथल में नगरों को दो भागों में न बांटकर एक ही रक्षा प्राचीर से पूरे नगर को दुर्गीकृत किया गया था। दुर्ग क्यों बनाए जाते थे, अभी आपने सुना भी कि चोर उचक्कों से बचने के लिए, ताकि बाहरी आक्रमण से पशुओं से हम बच पाएँ, इसके लिए उनको फोर्टिफाइड किया जाता था। इस तरह की बातें ध्यान में रखनी है। अगला एक महत्वपूर्ण स्थल है राखी गढ़ी।
राखीगढ़ी वर्तमान में हरियाणा के हिसार जिले में अवस्थित है। यह एक पुरातात्विक स्थल है जहाँ से अन्नानागार एवं रक्षा प्राचीर के साक्ष्य मिले हैं। अन्नानागार के बारे में आपने सुना कि एक विशाल <clears throat> भवन हुआ करता था जहाँ पर अन्न को सुरक्षित रखा जाता था। यह मई 2012 में ग्लोबल हेरिटेज फंड ने इसे एशिया के 10 ऐसे विरासत स्थलों में शामिल किया है जिनके नष्ट होने जाने का खतरा है। यानी यह विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया 2012 में, और यहाँ पर अन्नानागार और रक्षा प्राचीर के साक्ष्य मिले हैं। यह वर्तमान में हरियाणा के हिसार जिले में अवस्थित हैं। तो इस तरह से राखीगढ़ी के बारे में इतना ध्यान रखें। कालीबंगा यह राजस्थान के गंगानगर जिले में घग्गर नदी के बाईं तट पर अवस्थित है। कालीबंगा का जो शाब्दिक अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ, अनेकों बार प्रश्न में पूछा गया है कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ काले रंग की चूड़ियाँ हैं, जो कि राजस्थान के गंगानगर में अवस्थित है और वह घग्गर नदी के बाईं तट पर अवस्थित है। इसकी खोज की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में 1951 में अमलानंद घोष जी के द्वारा इसकी खोज की गई थी, जबकि उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में ठीक दस साल बाद बीबी लाल एवं बी के थापर के निर्देशन में यहाँ पर व्यापक खुदाई भी की गई थी, जिससे जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है। यानी यहाँ पर यह प्राप्त हुआ है कि खेतों में जुताई होती थी, यानी खेत को कोड़ा जाता था, यानी कृषि कार्य भी हुआ करता था। यहाँ के भवनों का निर्माण कच्ची ईंटों के द्वारा हुआ करता था, जबकि आपने पीछे देखा कि वह सिर्फ पकी हुई ईंटों का प्रयोग हुआ, हुआ करता था, कुछ खास जगह थे। ध्यान रखना है एक महत्वपूर्ण बात कि कुछ जगह ऐसे भी थे जहाँ पर पकी हुई ईंटों का प्रयोग होता था, जबकि बाकी अन्य जगहों पे वह कच्चे ईंटों का प्रयोग हुआ करता था। तो कच्ची ईंटों से प्रयोग कालीबंगा में हुआ करता था। यहाँ से अलंकृत ईंटों के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं, अलंकृत ईंटों के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। कालीबंगा में शवों के अंत्येष्टि संस्कार हेतु तीन विधि अपनाए गए थे। तो वह तीन विधि क्या था? पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार। यानी तीनों अंत्येष्टि के तीनों विधि यहाँ पर उसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो वह जगह कौन था? तो कालीबंगा, जो कि राजस्थान में अवस्थित है। अगला एक महत्वपूर्ण नाम बनावली है, हरियाणा के फतेहाबाद जिले में अवस्थित है। यह पूरा स्थल उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आर एस बिष्ट के द्वारा खोजी गई। इस स्थल स्थल से कालीबंगा की तरह ही हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन दोनों संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। यहाँ जल निकास प्रणाली का अभाव था। यहाँ से मिट्टी का बना हुआ हल मिला है। एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि मिट्टी का हल कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो बनावली से। बनावली से अधिक मात्रा में जौ की प्राप्ति हुई है, इतना फैक्ट भी ध्यान में रखेंगे। अगली बारी है महत्वपूर्ण स्थल में धौलावीरा की।
धौलावीरा यह गुजरात के कच्छ जिले के भचाऊ तालुका में स्थित है। तो गुजरात का कच्छ याद रहेगा आपको। इसकी खोज उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में जेपी जोशी ने की थी। यहाँ से प्राप्त होने वाली सिंधु लिपि के दस बड़े चिन्हों से निर्मित शिलालेख महत्वपूर्ण उपलब्धि है। यानी दस चिन्हों की जो शिलालेख हैं उसकी जानकारी प्राप्त हुई है। धौलावीरा के निवासी जल संरक्षण की तकनीक से परिचित थे, यानी जल को कैसे संरक्षित रखा जाए इस तरह की तकनीक से वो परिचित थे। नगर तीन भागों में विभाजित था, दुर्ग भाग, मध्यम भाग और निचला भाग। धौलावीरा से हड़प्पा सभ्यता का एकमात्र स्टेडियम यानी खेल का मैदान मिला है। आप अब ध्यान में रखिए, उस ज़माने में भी स्टेडियम हुआ करता था, इसकी जानकारी धौलावीरा से प्राप्त होती है। तो इतना महत्वपूर्ण फैक्ट आप इन जगहों से याद रखें। अब एक टेबुलर फॉर्म में कुछ स्थल और उनके प्राप्त अवशेष जो एक नज़र में है, आप उसको ध्यान रखेंगे। मैं तेज़ी से इसको पढ़ देता हूँ। हड़प्पा स्थल जो है वह वहाँ से क्या क्या चीज़ें प्राप्त हुई हैं, वह कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन, समाधान पेटिका, शंख का बना बैल, स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा जिसे उर्वरता की देवी कहा गया, गेहूं और जौ के दाने, अन्नानागार, स्वास्तिक एवं चक्र के साक्ष्य, सीपी का पैमाना आदि प्राप्त हुए हैं। वह जगह हड़प्पा था। जबकि मोहनजोदड़ो, जहाँ से बृहद स्नानागार, मातृदेवी की मूर्ति, कांसे की नर्तकी की मूर्ति, राजमुद्रांक, मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति, सूती कपड़ा, हाथी का कपाल खंड, गीली मिट्टी के दिए के साक्ष्य, गले हुए तांबे के ढेर, सीपी की बनी हुई पटरी, कुंभकारों के छह भट्ठों के अवशेष तथा मिट्टी का तराजू, सबसे बड़ी ईंट का साक्ष्य यहीं से प्राप्त हुआ है। यानी मोहनजोदड़ो से बहुत कुछ प्राप्त हुआ है। इसको एक नज़र ज़रूर देखेंगे, इसको नोट भी कर लेंगे। चन्हूदड़ो, जहाँ से अलंकृत हाथी, बकराकार ईंटें, कंघा, लिपस्टिक, चार पहियों वाली गाड़ी, अलंकृत हाथी और मनके इत्यादि प्राप्त हुए हैं। इतना ध्यान रखें। कालीबंगा, जहाँ से आयताकार सात अग्नि की वेदिकाएँ, जुते हुए खेत के साक्ष्य, कांच और मिट्टी की चूड़ियाँ, सिलबट्टा, सिलबट्टा यानी जिस पर मसाला लोग पीसा करते थे, सूती कपड़े की छाप, माणिक्य एवं मिट्टी के बर्तन, बेलनाकार मोहरे, मिट्टी के खिलौने और प्रतीकात्मक समाधियाँ इत्यादि कालीबंगा से प्राप्त हुई है। जबकि लोथल एक बंदरगाह के रूप में, जहाँ से धान और धान यानी चावल से जुड़ा हुआ, चावल जो है धान से ही प्राप्त होता है और बाजरे का साक्ष्य प्राप्त हुआ है।
फारस की मोहर, तीन युगल समाधियाँ, जो तीन युगल समाधियाँ आपने देखा था, पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार, इसके साक्ष्य प्राप्त हुए। धान की भूसी, मन का उद्योग के साक्ष्य, तांबे का कुत्ता, छोटे दिशा मापक यंत्र इत्यादि ये सब चीज़ें प्राप्त हुई हैं। सुर कोटदा, घोड़े की अस्थियाँ एवं विशेष प्रकार का कब्रगाह आदि, ये सब चीज़ें यहाँ से प्राप्त हुई हैं। बनावली, हल की आकृति वाले मिट्टी के खिलौने, जौ, तांबे के वानाग्र आदि इससे प्राप्त हुए हैं। जबकि हड़प्पा से अब कुछ ऐसी भी जगह है, अब कुछ अलग पैराग्राफ है, इसको आप समझिए। <clears throat> ये स्थल हैं और नदियों के नाम जहाँ से वह जिस किनारे अवस्थित है, उनके उत्खननकर्ता और उनकी वर्तमान स्थिति, इससे भी प्रश्न बनते हैं। इसको एक नज़र में, एक शॉर्ट एक टर्म में उसको आप आसानी से उसको रिकॉल कर पाएंगे, इसलिए इसको भी एक बार ज़रूर नोट कर लेंगे आप लोग। हड़प्पा जो कि रावी नदी के किनारे अवस्थित है, जिसके उत्खनन करता थे दयाराम साहनी और जिनकी वर्तमान स्थिति पाकिस्तान के मोंटगोमरी ज़िले में है। उत्खननकर्ता में जो दयाराम साहनी का नाम याद रखिए, साथ में उनका सहयोग किया था माधव स्वरूप वत्स ने। उनके निर्देशन में सारी बातें हुई थी, इसलिए उनका भी नाम उनसे जुड़ा हुआ ध्यान में रखेंगे। जबकि मोहनजोदड़ो की बात करें, यह सिंधु नदी के किनारे अवस्थित है। इसके उत्खननकर्ता राखलदास बनर्जी हैं। सिंध प्रांत का लरकाना जिला जो कि पाकिस्तान में अवस्थित है। चन्हूदड़ो जो कि सिंधु नदी किनारे अवस्थित है, अर्नेस्ट मैके इसके उत्खननकर्ता और यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। कालीबंगा की अगर बात करें, यह घंघर नदी के किनारे है। बीबी लाल एन बी के थापर के नेतृत्व में इनका उत्खनन हुआ है। यह राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला में अवस्थित है। कोटदीजी की अगर बात करें, यह सिंधु नदी के किनारे अवस्थित है। फजल अहमद खां के द्वारा इसका उत्खनन किया गया। यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में अवस्थित है। जबकि रंगपुर यह भादर नदी के किनारे अवस्थित है। एस आर राव इनके उत्खननकर्ता और यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में अवस्थित है। रोपर यह सतलज नदी के किनारे हैं। यज्ञदत्त शर्मा इनके उत्खननकर्ता और यह पंजाब का रोपड़ जिला जो बहुत ही प्रसिद्ध था वहाँ पर अवस्थित है। लोथल जो कि भोगवा नदी के किनारे अवस्थित है, एस आर राव ने इनका उत्खनन किया। यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में है। जबकि आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे अवस्थित है। इसके खोजकर्ता जो हैं वह यज्ञदत्त शर्मा हैं। यह उत्तर प्रदेश का मेरठ का जिला है। सुत कांगेडोर ये दास्क नदी के किनारे अवस्थित हैं, जिसको औरल खोज जो है ऑरल स्टाइन के द्वारा किया गया और यह पाकिस्तान के मकरान ज़िले में समुद्र तट के किनारे अवस्थित है, जबकि बनावली यह सरस्वती नदी के किनारे अवस्थित है। आर एस बिष्ट के द्वारा इसका उत्खनन किया गया, हरियाणा के फतेहाबाद जिले में अवस्थित है। जबकि धौलावीरा जो इसके उत्खनन का कार्य दो महत्वपूर्ण उत्खननकर्ता जे पी जोशी और आर एस बिष्ट से जुड़ा हुआ है, यह गुजरात के कच्छ जिला में अवस्थित है। तो इतनी जानकारी इस स्थल, नदियों के नाम, उत्खननकर्ता और उसकी वर्तमान स्थिति से जुड़ा हुआ ध्यान में रखेंगे, इनसे प्रश्न बनते हैं सीधा। बात करते हैं हड़प्पाई लिपि की। हड़प्पाई लिपि के बारे में अगर बात करें तो इसमें लगभग चौंसठ मूल चिन्ह हैं, सिक्सटी फोर ओरिजिनल सिंबल्स हैं, जो सेल खड़ी की आकार, आयताकार मोहरें, तांबे की गुटिकाओं आदि पर मिलते हैं। इस लिपि का सबसे पुराना नमूना आप समझे तो 1853 में मिला था और 1923 ईस्वी तक पूरी लिपि प्रकाश में आई थी, परंतु इसका अभी तक इसके बारे में इसको पूर्ण रूप से पढ़ा नहीं जा सका है। इसकी लिपि पिक्टोग्राफिक यानी चित्रात्मक थी, जो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। इस पद्धति को बूस्ट्रोफेडन कहा गया। याद रखिए, इस पद्धति को बूस्ट्रोफेडन कहा गया। इसमें सबसे ज़्यादा चित्र जो है वह यू आकार तथा मछली से, मछली के प्राप्त हुए हैं। तो यह प्रश्न बनता है कि वहाँ की लिपि कैसी थी, तो चित्रात्मक थी, पिक्टोग्राफिक थी, जो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। उस पद्धति को क्या नाम देते थे, तो बुस्ट्रोफेडन। और इसमें सबसे अधिक किस तरह की चित्र मिले हैं, तो यू आकार के और मछली के चित्र प्राप्त हुए हैं। सामाजिक जीवन की अगर बात करें तो सिंधु घाटी के प्राप्त अवशेषों के आधार पर उस काल के सामाजिक जीवन का अनुमान लगाया जा सकता है। सामाजिक जीवन का अनुमान वहाँ के लोगों के रहन सहन से प्राप्त होता है। समाज की इकाई परंपरागत तौर पर परिवार थी और मातृदेवी की पूजा और मोहरों पर अंकित चित्र से यह प्राप्त हुआ करता था। यानी पता चलता है कि हड़प्पा समाज संभवतः मातृसत्तात्मक था और समाज में विद्वान यानी पुरोहित लोग, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक वर्ग की मौजूदगी थी। आवासों की संरचना की अगर बात करें तो समाज की आधार आर्थिक विषमताओं को दर्शाती है। यानी समाज में उस समय में भी अमीर और गरीब हुआ करते थे, इसकी संरचना के आधार पर अंतर स्पष्ट हुआ करता था। हड़प्पावासी साज सज्जा पर विशेष ध्यान दिया करते थे। स्त्री एवं पुरुषों दोनों आभूषण धारण करते थे। यहाँ से प्रसाधन मंजूषा मिली है। चन्हुदड़ों से लिपस्टिक के साक्ष्य भी मिले हैं, जो कि एक श्रृंगार प्रसाधन के रूप में समझा गया। सिंधु सभ्यता के लोग सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्रों का प्रयोग करते थे। इस सभ्यता के लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का भोजन करते थे। यहाँ के लोग मनोरंजन के लिए चौपर और पासा खेलते थे।
अंत्येष्टि में पूर्ण समाधिकरण सर्वाधिक प्रचलित था, जबकि आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार का भी प्रचलन था। यहाँ के लोग गणित, धातु निर्माण, मापतौल प्रणाली, ग्रह नक्षत्र, मौसम विज्ञान इत्यादि की जानकारी भी रखा करते थे। सैंधव सभ्यता के लोग युद्ध प्रिय कम लेकिन शांति प्रिय ज़्यादा थे। यानी सबसे महत्वपूर्ण बात थी कि उस ज़माने में लोग शांति प्रिय थे। श्रमिकों की स्थिति का आकलन कर व्हीलर ने दास प्रथा को स्वीकार किया था। यानी श्रमिकों की स्थिति इतनी उत्कृष्ट नहीं थी जिसके आधार पर उन्होंने महसूस किया कि यहाँ पर दास प्रथा विकसित थी, यानी स्लेवरी सिस्टम। अब हम बात करें राजनैतिक जीवन की, तो राजनीतिक जीवन में हड़प्पाइयों के राजनैतिक संगठन का कोई स्पष्ट आभास नहीं हुआ है। क्योंकि हड़प्पावासी वाणिज्य व्यापार की ओर अधिक आकर्षित थे, इसलिए ऐसा माना जाता है कि शासन व्यवस्था में भी वाणिक अथवा व्यापारी वर्ग की भूमिका महत्वपूर्ण थी। हंटर के अनुसार मोहनजोदड़ो का शासन राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक था, जबकि व्हीलर के अनुसार सिंधु सभ्यता के लोगों का शासन मध्यम वर्गीय जनतंत्रात्मक शासन था और उसमें धर्म की महत्ता थी, यानी धर्म का विशेष महत्व था। ये थी राजनैतिक जीवन की बातें। धार्मिक आर्थिक जीवन की अगर बात करें तो सैंधव सभ्यता की उन्नति का मुख्य कारण उन्नत कृषि तथा व्यापार था। अंतकाल में आप बात करें तो आर्थिक अर्थव्यवस्था की ही सिंचित कृषि, अधिशेष और पशुपालन, विभिन्न दस्तकारियों की में दक्षता और समृद्ध आंतरिक और विदेश व्यापार पर आधारित थी। सैंधव सभ्यता का जो व्यापार था केवल सिंधु तक ही सीमित नहीं था, किंतु मिस्र यानी मेसोपोटामिया और मध्य एशिया से भी व्यापार हुआ करता था, यानी व्यापार का क्षेत्र व्यापक था। सैंधव सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह में अगर नाम याद रखें तो सबसे महत्वपूर्ण नाम आता है लोथल का, फिर उसके बाद रंगपुर, सूरकोटदा और प्रभास पाटन। ये जो चार स्थल हैं वह प्रमुख बंदरगाह के रूप में। हड़प्पा सभ्यता में माप की दशमलव प्रणाली तथा माप तौल की इकाइयाँ सोलह के गुणांक में हुआ करती थी। इस सभ्यता के लोग गेहूँ, जौ, राई, मटर, तिल, सरसों, कपास आदि की खेती भी किया करते थे। वह फिर से सुनिए, इस सभ्यता के लोग गेहूँ, जौ, राई, मटर, तिल, सरसों, कपास आदि की खेती किया करते थे। सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु सभ्यता के लोगों को ही दिया जाता है। यूनानियों ने इसे सिंडन यानी सीडोन नाम दिया है। ये लोग तरबूज, खरबूज, नारियल, अनार, नींबू, केला जैसे फलों से भी परिचित थे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस ज़माने में भी लोग इस तरह के फलों से परिचित थे और कितनी विकसित सभ्यता थी।
यहाँ के प्रमुख खाद्यान्न जो थे वह गेहूं और जौ थे। कृषि कार्य हेतु प्रस्तर यानी पत्थर एवं कांसे के औजार हुआ करते थे। इस सभ्यता में फावड़ा या फाल नहीं मिला है। संभवतः ये लोग लकड़ी के हलों का ही प्रयोग करते थे। सैंधव नगरों में कृषि पदार्थों की आपूर्ति ग्रामीण क्षेत्रों से होती थी, इसलिए अन्नागार नदियों के किनारे ही बनाए गए थे। कृषि उन्नति के साथ साथ पशुपालन का भी विकास हुआ था। कृषि कार्यों एवं व्यापार तथा परिवहन में पशुओं की महत्वपूर्ण भूमिका थी। पशुओं में कुबर वाले बैल, भेड़, बकरी, हाथी, भैंस, गाय, गधे, शुगर और कुत्ते आदि के होने का अनुमान है। यानी जो जानवर अभी आप देख रहे हो ये सभी उस समय भी विकसित थे। गुजरात के निवासी हाथी पाला करते थे। याद रखना है कि हाथी पालने का साक्ष्य जो है गुजरात से प्राप्त हुआ है। धार्मिक जीवन की बात करें, धार्मिक जीवन ईश्वर जो थे, ईश्वर की पूजा सैंधव निवासी भी किया करते थे। वृक्ष एवं पशु, मानव, वृक्ष एवं पशु, मानव, वृक्ष एवं पशु तीनों रूपों में किया करते थे। इस सभ्यता के लोग भूत प्रेत, तंत्र मंत्र आदि में विश्वास किया करते थे। ताबीजों के आधार पर जादू टोने में भी विश्वास करने तथा कुछ जगहों की मुहरों जैसे चन्हूदड़ों पर बलि प्रथा के दृश्य भी अंकित होने के आधार पर बलि प्रथा का भी अनुमान लगाया जाता है। यानी उस समय में बलि प्रथा भी हुआ करता था, जानवरों की बलि दी जाती थी, ऐसा माना जाता है। ये लोग मातृदेवी, रुद्र देवता आई मीन पशुपतिनाथ, लिंग योनि आदि की पूजा करते थे। इसके अलावा सैंधववासी वृक्ष, पशु, सांप, पक्षी इत्यादि की भी पूजा करते थे। विशाल स्नानागार का प्रयोग लगभग धार्मिक अनुष्ठान तथा सूर्य पूजा में होता था। यानी कालीबंगा से जो प्राप्त अग्निकुंड के साक्ष्य के आधार पर यह कहा जा सकता है कि अग्नि तथा स्वास्तिक, जो स्वास्तिक का जो चिन्ह आपको दिख रहा है, आदि की भी पूजा की जाती थी। आजकल भी हम लोग स्वास्तिक किसी शुभ कार्य के लिए स्वास्तिक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। स्वास्तिक और चक्र सूर्य पूजा के प्रतीक थे, इतना ध्यान रखेंगे। सैंधववासी पुनर्जन्म में भी विश्वास करते थे। उनका यह मानना था कि आदमी पुनर्जन्म लेता है, इसलिए मृत्यु के बाद दाह संस्कार के तीन तरीके प्रचलित थे: पूर्ण समाधान, आंशिक समाधान और कलश समाधान। यानी धार्मिक दृष्टिकोण का यह आधार इहलौकिक तथा व्यवहारिक अधिक था। इहलौकिक तथा व्यवहारिक अधिक था। मूर्ति पूजा का आरंभ संभवतः सैंधव सभ्यता से ही प्राप्त होता है। हड़प्पा से प्राप्त एक मृण मूर्ति के गर्भ से एक पौधा निकला दिखाई गया है, जिसे उर्वरता की देवी <clears throat> का प्रतीक बताया गया है। तो इतनी जानकारी धार्मिक जीवन से जुड़ी हुई ध्यान में रखेंगे। अब एक इतनी सारी बातों के बाद एक बात बारी आती है सिंधु सभ्यता का पतन आखिरकार क्या हुआ, क्या वजह था जिसके कारण यह सभ्यता डाउनफॉल यानी डिक्लाइन हो गई थी।
हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति की तरह ही इसके पतन के लिए कोई एक उत्तरदायी कारण नहीं था। यानी जिस तरह से इसके बारे में कोई साक्ष्य शुरू में नहीं प्राप्त था, तो उसी तरह इसके पतन का भी कोई एक वैलिड रीजन समझ नहीं आता। इस सभ्यता के प्राचीन अवशेषों के अध्ययन से पता चलता है कि अपने अंतिम समय में यह पतनोन्मुखी रही थी। अंततः द्वितीय सहस्त्राब्दी ईस्वी पूर्व में इस सभ्यता का पूर्णतः विनाश हो गया था। इस सभ्यता का क्रमिक पतन हुआ। यह एक नगरीय सभ्यता से ग्रामीण सभ्यता में पहुंच गई। पहले तो यह नगरीय सभ्यता थी, बाद में ग्रामीण सभ्यता में पहुंच गई। इसके बारे में पतन से संबंधित कुछ विद्वानों का मत अलग-अलग है। यूँ तो हमेशा किसी भी तथ्य पर अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत आते हैं। इसमें कुछ महत्वपूर्ण है जिसको आप याद रखेंगे। गार्डन चाइल्ड एवं व्हीलर के अनुसार उनका मानना था कि बाह्य आक्रमण, आर्यों के आक्रमण के कारण ही इनका पतन हुआ था। यानी सिंधु घाटी सभ्यता का पतन बाहरी आक्रमण जो आर्य थे उनके आक्रमण के कारण हुआ। जबकि जॉन मार्शल और अर्नेस्ट मैके एवं एस आर राव के द्वारा बताई गई जानकारी के अनुसार इस सभ्यता का पतन बाढ़ के कारण हुआ था, फ्लड के कारण। और स्टाइन अमलानंद घोष के द्वारा क्लाइमेट चेंज के कारण, जलवायु परिवर्तन के कारण इस सभ्यता नष्ट हुई थी। जबकि एम आर साहनी भूतात्विक परिवर्तन यानी जल प्लावन के कारण ही इसका विनाश हुआ था। जबकि जॉन मार्शल फिर से कहते हैं कि प्रशासनिक शिथिलता के कारण एडमिनिस्ट्रेटिव जो था सिस्टम वह उतनी एक्टिव नहीं रही थी, जिसके कारण यह सभ्यता धीरे धीरे डाउनफॉल की ओर चली गई। जबकि यू आर कैनेडी के अनुसार जो नेचुरल जो प्राकृतिक डिजास्टर था, जैसे मलेरिया, महामारी, अभी हाल ही में से कोरोना देखा आपने, इस तरह से प्राकृतिक आपदा के कारण यह जो है यह सभ्यता नष्ट हुई थी। तो इस तरह से अलग-अलग विद्वानों का अलग-अलग मत, इन सभी को ध्यान में रखेंगे, क्योंकि कोई ठोस सबूत नहीं मिलता है जिससे कि हम यह सुनिश्चित कर पाएँ कि हाँ यही वजह था जिसके कारण ये सिंधु सभ्यता का पतन हुआ था। अब पतन होने के बाद कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट है जो सैंधव सभ्यता की देन के रूप में इतिहास में विकसित हुआ था, उसको ज़रूर ध्यान में रखें, क्योंकि उनसे प्रश्न बनते ही बनते हैं। सैंधव सभ्यता के प्रचलित अनेक ऐसी चीज, ऐतिहासिक चीज़ें जो निरंतर प्रयोग में रही, उसके कुछ उदाहरण जो है वह आपको ध्यान रखने हैं। तो दशमलव पद्धति पर आधारित विधि, माप तौल प्रणाली, नगर नियोजन, सड़कें एवं नालियों की व्यवस्था, बहुदेववाद का प्रचलन, बहुत सारे देवी देवता का प्रचलन, मातृदेवी की पूजा, प्रकृति की पूजा, शिव पूजा, लिंग एवं योनि की पूजा, योग का प्रचलन, जल का धार्मिक योग उस समय भी प्रचलन में था। आज जो हम योग को समझते हैं, योग दिवस मना रहे हैं, तो उस समय भी योग का प्रचलन था। आप अंदाज़ा लगाइए कि कितना विकसित रहा होगा। जल का धार्मिक महत्व, स्वास्थ्य और सूर्य चक्र का प्रयोग, ताबीज़ के रूप में तंत्र मंत्र का प्रयोग, आभूषणों का प्रयोग, बहुफसली कृषि व्यवस्था, अग्नि पूजा, यज्ञ, मोहरों का प्रयोग, इक्का गाड़ी और बैलगाड़ी, आंतरिक एवं बाह्य व्यापार, ये सभी चीज़ें सैंधव सभ्यता की देन थी। जबकि सैंधव सभ्यता की एक प्रमुख देन नगरीय जीवन के क्षेत्र में है। पूर्ण विकसित नगरीय जीवन का सूत्रपात इसी सभ्यता से हुआ है। तो इस तरह से ये थे सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़े हुए तमाम जानकारियाँ। उम्मीद करता हूँ आपके परीक्षा के लिए उपयोगी हो और आप इस चैप्टर को बखूबी समझ भी गए होंगे। Thank you so much.